हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है प्रियंका और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है magnet brains Hindi medium पर। Magnet Brains Hindi Medium पर आपको मिलते हैं सिक्स से ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के हाई क्वालिटी कंटेंट। इसके साथ ही Magnet Brains Hindi Medium आपको प्रोवाइड कराता है न सिर्फ सीबीएसई बोर्ड बल्कि अदर स्टेट्स बोर्ड के भी फुल्ली ऑर्गेनाइज कोर्सेज। और ये सभी कोर्सेज आपको मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब कि आपको इसके लिए किसी भी तरह का कोई पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं होती। अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको मिलेगी नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए इसी जानकारी के साथ शुरू करते हैं आज की क्लास। तो हम क्या पढ़ रहे थे? हम पढ़ रहे थे अपना पाठ चार, जिसका नाम क्या था? दहन और ज्वाला। और हमने इसमें क्या देख लिया था? हमने देख लिया था अपने पाठ का पाठ परिचय, मतलब कि हम इस पाठ में क्या-क्या चीज़ें पढ़ने वाले हैं हमने उसके बारे में देख लिया था। सारे टॉपिक्स को बहुत अच्छे से देख लिया था, उनके अंदर जो सब टॉपिक्स आने वाले थे उनको भी बहुत अच्छे से देख लिया था। तो चलिए आज शुरू करते हैं इसका सबसे पहला टॉपिक, जिसका नाम क्या है? दहन क्या है। मतलब क्या सबसे पहले हम समझेंगे दहन और दहन के बारे में सारी चीज़ों को जान लेंगे, उसके बाद फिर हम बात करेंगे ज्वाला पे। तो पहले चलते हैं दहन की तरफ बिना टाइम वेस्ट किए हुए, ठीक है। सबसे पहला आ गया हमारा क्या? दहन। तो देखते हैं क्या है। किसी जलने वाले पदार्थ के वायु या ऑक्सीकारक द्वारा जल जाने की क्रिया को दहन या जलना कहते हैं। क्या कहा जा रहा है कि किसी जलने वाले पदार्थ, कोई ऐसा पदार्थ जो क्या है, जल सकता है, उस पदार्थ को वायु की उपस्थिति में जब हम जलाते हैं या उसके जो जल जाने की क्रिया होती है वही क्या कहलाती है? वही कहलाती है दहन, या फिर उसे हम कहते हैं जलना। ठीक है, किसी पदार्थ का जलना। ठीक, तो क्या हुआ? वायु की उपस्थिति में ये हुआ। ठीक है, आगे देखते हैं कि दहन और क्या है। दहन एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया मतलब कि जब दहन होता है तो इसमें क्या होती है? ऊष्मा निकलती है। और जिस भी अभिक्रिया में, जिस भी क्रिया में ऊष्मा निकलती है उसको हम क्या कहते हैं? ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। तो अगर हम बात करें दहन की, तो दहन क्या है? ये एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। ओके, इस क्रिया में दहन से ज्वाला दिख भी सकती है और नहीं भी। अब अगर दहन की प्रक्रिया होगी तो दहन क्या होगा, इसमें ज्वाला भी दिखाई दे सकती है और कभी-कभी ज्वाला नहीं भी दिखाई देगी। तो अगर ज्वाला नहीं दिखाई दे रही है इसका मतलब ये नहीं कि वहाँ पे दहन नहीं हो रहा है, वहाँ पर भी दहन हो रहा है। तो मतलब दहन दोनों तरह का होता है।
ज्वाला के साथ भी होगा, ज्वाला के बिना भी होगा। ठीक है, आगे देखते हैं। इस प्रक्रिया में ऊष्मा तथा प्रकाश भी उत्पन्न होता है। सबसे बड़ी चीज कि जब दहन होता है तो दहन होगा तो इसमें ऊष्मा तो निकलेगी ही निकलेगी, साथ ही आपको क्या दिखाई देता है, प्रकाश भी दिखाई देता है। ठीक है, ऊष्मा के साथ साथ प्रकाश भी दिखाई देगा। आगे देखिए, किसी पदार्थ का ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलने पर ऊष्मा और प्रकाश उत्पन्न होते हैं। जब कोई पदार्थ जो होता है ऑक्सीजन की उपस्थिति में, मतलब कि वायु की उपस्थिति में जब जलता है तो क्या होता है, ऊष्मा निकलती है और प्रकाश उत्पन्न होता है। ठीक, जलने की इस क्रिया को दहन कहते हैं। और जब इस प्रकार से जो जल, जलने की क्रिया होती है किसी पदार्थ की, तो वही क्या कहलाती है, वही पदार्थ का दहन कहलाता है। ठीक है, तो दहन समझ आया, यहाँ तक किसी को दिक्कत तो नहीं। दहन क्या है, ऑक्सीजन की उपस्थिति में किसी पदार्थ का जलना जो होता है वही क्या कहलाता है, वही दहन कहलाता है। दहन एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होती है। ठीक है, यहाँ तक याद है। और दहन में क्या निकलता है, ऊष्मा और प्रकाश प्राप्त होता है। दहन जो होता है वो ज्वाला के साथ भी हो सकता है और ज्वाला के बिना भी हो सकता है। ठीक है, आगे चलें। चलो अब हम दहन में ही बात करते हैं मैग्नीशियम का दहन। एक तरह का उदाहरण देखते हैं, और उदाहरण हम किसका देखते हैं, मैग्नीशियम का। जब मैग्नीशियम का रिबन जो होता है उसको हवा में जलाया जाता है तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बनता है। रिबन के जलने पर एक चमकदार सफेद रोशनी उत्पन्न होती है और पाउडर जैसी राख अर्थात मैग्नीशियम ऑक्साइड बनती है। यह प्रतिक्रिया एक अत्यधिक ऊष्माक्षेपी प्रतिक्रिया है, अर्थात अत्यधिक ऊष्मा उत्पन्न होती है। अब होता क्या है बेटा कि यहाँ पर आप देख रहे हो मैग्नीशियम का दहन दिखाया गया है। एक मैग्नीशियम का रिबन लिया गया था और इसको वायु की उपस्थिति में जब क्या दिया गया, इसको आग लगाई गई, तो ये जो था कैसे चमकदार सफेद रोशनी देता हुआ इसने क्या किया, मैग्नीशियम ऑक्साइड की राख दी और ये पूरी तरह से जल गया। और इस अभिक्रिया को क्या कहा गया, बहुत ही अत्यधिक ऊष्माक्षेपी प्रतिक्रिया कहा गया। क्यों? क्योंकि इसमें बहुत ही अधिक मात्रा में ऊष्मा दिखाई दी, मतलब बहुत तेज रोशनी थी। जिस तरीके से यहाँ जल रहा है आपको दिखाई दे रहा है इसमें कितनी अधिक ऊष्मा निकल रही है, इसी वजह से इसे क्या कहा, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहा जाता है। ठीक है, अब दूसरी चीज यहाँ पे हम देख लेते हैं कि किस प्रकार से इसने किया।
जो मैग्नीशियम था, तो मैग्नीशियम जो था, रिबन जो था, हमने उसे लिया और हमने क्या किया, वायु ऑक्सीजन की उपस्थिति में इसको क्या किया, जलाया। तो यहाँ पे ये मैग्नीशियम और ऑक्सीजन दोनों ने क्या किया, क्रिया की और फिर क्या बनाया, मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाया, जो कि राख के रूप में हमको प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, और प्रकाश हमको दिखाई देगा। प्रकाश भी बहुत अधिक रूप से दिखाई दे रहा है, ऊष्मा भी बहुत अधिक रूप से दिख रही है। तो यहाँ पर ये मैग्नीशियम का दहन आपको उदाहरण के तौर पर दिखाया गया है। ठीक है, समझ आया यहां तक अच्छे से? चले आगे, कोई डाउट तो नहीं? ओके, बोलोगे नहीं तो पता नहीं चलेगा मुझे डाउट है कि नहीं है, है ना। और देखो अपना सेशन शुरू हो चुका है, अपन ने दहन पढ़ना शुरू कर दिया है, तो जल्दी से क्या करो, फटाफट से लाइक कर दो, अपनी प्रेजेंट लगा दो और अपने दोस्तों को ये शेयर भी कर दो कि भाई पार्ट चार दहन शुरू हो चुका है। पार्ट परिचय में नहीं थे तो कोई बात नहीं है, लेकिन अब पार्ट छोड़ना नहीं है। पहला टॉपिक है, सबसे पहले ही टॉपिक छोड़ दोगे तो आगे क्या पढ़ोगे। जल्दी जल्दी से शेयर कर दो और लाइक भी कर दो, ठीक है। चलो अब हम बात करते हैं किसकी, दाह्य पदार्थ व अदाह्य पदार्थ। ये क्या है मैम, दाह्य पदार्थ क्या होते हैं और अदाह्य पदार्थ क्या होते हैं? तो देखिए, दाह्य पदार्थ वो पदार्थ होते हैं जिस पदार्थ का दहन होता है वह दाह्य पदार्थ कहलाता है। ठीक है, अभी हमने क्या देखा, हमने देखा दहन। दहन में हमने बोला कि किसी पदार्थ का क्या हो जाना, वायु की उपस्थिति में जल जाना, यही बोला ना हमने। पर क्या सभी पदार्थ वायु की उपस्थिति में जल सकते हैं? ऐसा संभव है? बताइए। ऐसा संभव नहीं है। कुछ पदार्थ जो होते हैं वो तो जल जाएंगे, ठीक है, वो तो दहन हो जाएंगे, लेकिन कुछ पदार्थ दहन नहीं होंगे। इसीलिए इनकी दो कैटेगरी डिवाइड कर दी, इनके दो वर्ग बना दिए गए। एक पदार्थ जो ऐसे थे जो क्या करते थे, दहन हो जाते थे, उनको हमने क्या कहा, उनको हमने दाह्य पदार्थ कहा। और ऐसे पदार्थ जो नहीं जलते हैं, जिनका दहन नहीं होता है, उनको हमने किस कैटेगरी में डाल दिया, उनका हमने अलग वर्ग बना दिया और उनको हमने बोल दिया अदाह्य पदार्थ। तो दाह्य पदार्थ की अगर हम परिभाषा देखें तो ये हो जाएगी कि जिस पदार्थ का दहन होता है वह दाह्य पदार्थ कहलाते हैं। ठीक है, सिंपल सी बात है। इसे ईंधन भी कहते हैं। अब इसे ईंधन क्यों कहते हैं? क्योंकि जितने भी ईंधन होते हैं वो सभी दहन देते हैं, वे सभी जलते हैं, इसलिए इसे क्या कहेंगे, ईंधन भी कहेंगे। ईंधन अब कैसे हो सकते हैं? तो ईंधन की अवस्थाएं हमने देखी थी कि ठोस हो सकते हैं, द्रव हो सकते हैं या फिर गैस हो सकते हैं। ठीक है, अगर अभी तक आपने ईंधन वाला चैप्टर नहीं पढ़ा, और ईंधन वाला पार्ट कौन सा है, ईंधन वाला पार्ट है हमारा कोयला और पेट्रोलियम, ठीक है, जिसमें हमने बात किसकी की थी, ईंधन की बात की थी। वहाँ हमने ठोस, द्रव, गैस तीनों ईंधन को बहुत अच्छे से देखा था। तो अगर आपने अभी तक पार्ट तीन नहीं पढ़ा है तो जल्दी से प्लेलिस्ट में जाकर के पार्ट तीन को पढ़ लीजिए, ठीक है। तो इसमें क्या लिखा है कि ईंधन ठोस, द्रव, गैस हो सकता है, ठीक। फिर उसके बाद दहन के समय ज्वाला के रूप में अथवा एक लौ के रूप में प्रकाश भी उत्पन्न करता है। अब क्या होता है कि जब दहन होता है तो ये जो ईंधन है ना और दाह्य पदार्थ जो है ये क्या करता है, जब ये दहन करता है तो ये ज्वाला के रूप में अथवा एक लौ के रूप में निकलता है और क्या देता है, प्रकाश भी उत्पन्न करता है, ठीक है। तो ये एक लौ के साथ जलता है और प्रकाश देता है, ये क्या हो जाते हैं, दाह्य पदार्थ हो जाते हैं। अगर हम उदाहरण की बात करें तो मैग्नीशियम और जो काष्ठ कोयला है ये सभी क्या हैं, दाह्य पदार्थ हैं, ठीक, ओके। आगे देख लें, अब दूसरे तरह के पदार्थ भी देख लेते हैं जो क्या नहीं जलते हैं। तो ऐसे पदार्थ जिनका दहन नहीं होता वह अदाह्य पदार्थ कहलाते हैं। क्या बोला मैंने कि ऐसे पदार्थ की बात की जो क्या होता है, जिनका दहन नहीं होता, वायु की उपस्थिति में जो दहन की प्रक्रिया नहीं करते हैं वे सभी क्या कहलाते हैं, वे सभी अदाह्य पदार्थ कहलाते हैं। इनके उदाहरण देख लो तो पत्थर जो हो गया, लोहा, कांच, ये सभी किस में आ जाते हैं, ये सभी अदाह्य पदार्थ के अंतर्गत आ जाते हैं, ठीक है। आगे देखें, चलो दाह्य पदार्थ अदाह्य पदार्थ दोनों समझ आ गए, कोई दिक्कत तो नहीं है इनमें, याद भी हो जाएंगे ना, ऐसी छोटी छोटी परिभाषाएं पूछ ली जाती हैं। चलो अब आ जाती है हमारे पास क्रियाकलाप नंबर एक। तो इस क्रियाकलाप में देखते हैं कि क्या कहा है। इसमें इन्होंने कहा स्ट्रॉ, माचिस की तीलियां, मिट्टी का तेल, कागज, लोहे की कीलें, पत्थर के टुकड़े, शीशा आदि कुछ पदार्थ इकट्ठा करिए। ये सभी पदार्थों को इकट्ठा कर लो, जो जो चीजें लिखी हुई हैं उन सभी को। फिर क्या करना है, अपने शिक्षक की देखरेख में इन पदार्थों को एक एक करके जलाइए। यदि पदार्थ जलता है तो इसे दाह्य दिखाइए और नहीं जलता तो इसको अदाह्य दिखाइए। तो ये हमें क्या है, इसमें हमें पता करना है कि कौन से पदार्थ दाह्य पदार्थ हैं और कौन से पदार्थ अदाह्य पदार्थ हैं। अगर आप ये क्रियाकलाप को करते हैं तो ये अकेले में आप नहीं करेंगे क्योंकि इसमें हम आग का प्रयोग कर रहे हैं, इसलिए आप किसी बड़े की देखरेख में करेंगे या फिर स्कूल में किसी शिक्षक के देखरेख, मतलब अपने टीचर की देखरेख में करेंगे, ठीक है।
चलो आगे हमको दी है ये सारणी और इसमें उन सभी चीजों के नाम लिखे हैं जो वहां पे लिखे हुए थे। हमको क्या बताना है, ये दाह्य पदार्थ हैं या फिर अदाह्य पदार्थ हैं। तो यहाँ पे पदार्थों के नाम हैं, यहाँ हमको बताना है। तो सबसे पहले हम देखें तो सबसे पहले दिया हुआ है हमें लकड़ी। तो लकड़ी क्या होती है, लकड़ी को जब हम जलाएंगे तो क्या वो जल जाएगी? जल्दी से बताइए, जलेगी? कैसा पदार्थ है, दाह्य पदार्थ है, अदाह्य पदार्थ है? तो ये किसमें आ जाएगी? टिक लगा दूं क्या मैं सिंपल, ठीक है। कागज की बात करें तो वो कागज क्या है, अदाह्य पदार्थ या दाह्य पदार्थ? ठीक है। लोहे की कीलें, लोहे की कीलों का क्या होगा, जल्दी से बताओ, जल जाएंगी, नहीं जलेंगी, क्या होगा? तो अदाह्य पदार्थ में आ जाएगी, ठीक है। मिट्टी का तेल, भाई देखो ठोस, द्रव, गैस सब दे देंगे ये। मिट्टी का तेल दाह्य है अदाह्य है? मिट्टी का तेल तो बहुत तेज जलता है, है ना, दाह्य हो गया। पत्थर का टुकड़ा, पत्थर जलाया है कभी आपने, जल जाता है कि नहीं जलता है? सही लगे टिक। लकड़ी कैसी होती है, दाह्य पदार्थ होती है। कागज क्या हो गया, ये भी दाह्य पदार्थ हो गया। लोहे की कीलें अदाह्य पदार्थ हो गई। मिट्टी के तेल की बात करें तो दाह्य पदार्थ हो गया। पत्थर के टुकड़े की बात करें तो ये कैसा हो जाएगा, अदाह्य हो जाएगा। आपके बुक में ये नहीं भरे होंगे, चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। लो ये क्लियर कर दिया, ले लो स्क्रीनशॉट। चलें आगे, चलो। स्ट्रॉ, स्ट्रॉ किसका बना होता है? प्लास्टिक, कागज, है ना। अगर धातु का ना बना हो तो बाकी कोई भी हो, दाह्य होगा, अदाह्य नहीं होगा। काष्ठ कोयला दाह्य पदार्थ, अदाह्य नहीं होता। माचिस की तीली, भाई आग जलाने के काम आती है, दाह्य है। कांच की बात करें तो दाह्य ना हो के कैसा है, अदाह्य पदार्थ है, ठीक है। आगे की ये है, फटाफट से ले लो, ठीक। अब देखो ये स्ट्रॉ ना कोई सा भी हो सकता है, कागज या प्लास्टिक का, धातु वाले बस छोड़ देते हैं। तो हम स्ट्रॉ नॉर्मली अगर हम देखें तो हमको कैसे देखने को मिलते हैं, या तो प्लास्टिक का देखने को मिलता है या फिर कागज का देखने को मिलता है। तो हम यहाँ पे यही वाला लेंगे, ठीक है। प्लास्टिक ले लेते हैं या कागज ले लेते हैं, जो क्या होगा, दाह्य पदार्थ होगा।
आगे देखो, क्या आप कुछ और पदार्थों के नाम बता सकते हैं जो दाह्य हैं? आप इन्हें सारणी में जोड़ सकते हैं। आइए उन परिस्थितियों का पता लगाएं जिनमें दहन होता है। अब क्या है, अगर आपके आसपास और भी कोई ऐसी चीजें हैं तो उनको आप इसमें कंटिन्यू कर सकते हो और जोड़ सकते हो और बता सकते हो कि कौन से पदार्थ दाह्य हैं और कौन से पदार्थ अदाह्य हैं, ठीक है। अब हम क्या जानेंगे, अब हम ऐसी परिस्थितियों का पता लगाएंगे, ऐसी चीजों का पता लगाएंगे जिसमें क्या दहन होता है, जिनमें क्या होता है, जिनमें दहन होता है, ठीक है। चलो तो हम कर देते हैं अब पहले क्या, क्रियाकलाप नंबर दो। और क्रियाकलाप दो में हम समझेंगे कि दहन कैसे होता है, कौन सी ऐसी परिस्थितियां हैं जिसमें दहन होता है। पहले तो देख लो कि सावधानी क्या रखनी है। जलती मोमबत्ती को पकड़ते समय हमको सावधानी रखनी है, क्योंकि जलती मोमबत्ती में क्या होता है, गर्म वैक्स होता है, मोम होता है, हाथ में टपक जाएगा तो जल सकते हो, ठीक है, हाथ जल सकता है। तो जलती हुई मोमबत्ती को पकड़ने में क्या करना है, सावधानी रखनी है। अब करना क्या है क्रियाकलाप में, चलो देख लेते हैं। एक जलती मोमबत्ती को मेज के ऊपर रखिए, ठीक है। एक टेबल ले लेनी है, एक जलती हुई मोमबत्ती ले लेनी है, टेबल के ऊपर उसको रखना है। कांच की चिमनी को मोमबत्ती के ऊपर लकड़ी के दो गुटकों की सहायता से इस प्रकार रखिए कि वायु का चिमनी में प्रवेश होता रहे। देखिए चित्र को ध्यान से देखते जाना है। एक बार टेबल पे हमको ऐसे दो लकड़ी के टुकड़े लेने हैं और रखना है, और उसके ऊपर हमको यहाँ पे चिमनी, मतलब यहाँ चिमनी रखनी है और इनको साइड में रख देना है, ठीक है। फिर ऐसे एक बार, ऐसे एक बार। अब आगे देखो, देखिए ज्वाला को क्या होता है, ठीक है, ठीक है, इसमें तो अभी कुछ ऐसा बोला नहीं। वायु का चिमनी में प्रवेश होता रहे। देखिए ज्वाला को क्या होता है। अब लकड़ी के गुटके हटाकर चिमनी को मेज पर टिका दीजिए। पुनः ज्वाला को देखिए, अतः अंत में एक कांच की प्लेट चिमनी के ऊपर रख दीजिए। ज्वाला को पुनः देखिए, तीनों स्थितियों में क्या होता है। अच्छा देखो क्या करना है। अच्छा ये कांच की चिमनी लिखा है, ठीक है। यहाँ पे हम क्या ले लेते हैं, इनको थोड़ा सा आरेखित कर देते हैं ताकि हमें चीजों की क्या हो जाए, पहचान हो जाए। नहीं दिखाई दे रहा, और थोड़ा इधर लिख देती हूँ, ठीक है। कांच की चिमनी है, अंदर मोमबत्ती है, टेबल पे रखा, पहले दो गुटके लगाए, लकड़ी के टुकड़े लगाए, अंदर मोमबत्ती जल रही थी, इसके ऊपर क्या रखा, कांच की चिमनी को रखा। फिर इसकी लौ को हमें ध्यान से देखना है कि इसमें क्या परिवर्तन दिख रहा है। कोई परिवर्तन नहीं दिख रहा, ठीक है। अब ये दोनों को हटा दो, इन दोनों गुटकों को हटाओ और अब क्या करो, अब कांच की चिमनी को ऊपर रखो, ठीक है। तो आपको दिखेगा कि धीरे धीरे ये जो है, ये जो लौ है, ये हल्की हल्की बुझने जैसी हो जाएगी, ठीक है, ओके।
फिर उसके बाद यहाँ पे क्या करना है, ये जो ऊपर वाला भाग अभी खुला हुआ दिख रहा है इसको भी क्या करना है, बंद कर देना है। नीचे से भी बंद है, ऊपर से भी बंद कर देना है। और फिर जब देखोगे तो मोमबत्ती क्या हो जाएगी, बुझ जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे क्या लिखा है, ज्वाला को पुनः देखो, तीनों स्थितियों में क्या होता है हमको ये बताना है। तो पहली स्थिति में क्या हो रहा है, पहली स्थिति में ज्वाला अच्छी खासी जल रही है, दूसरी स्थिति में वो हल्की हल्की बुझने लग जाएगी और तीसरी स्थिति में ज्वाला पूरी तरह से बुझ जाएगी, मतलब कि हमारी मोमबत्ती बुझ जाएगी। ठीक है, ओके, देख लिया, आगे चलें और अच्छे से समझेंगे, रुको। क्या ज्वाला कंपन करती हुई बुझ जाती है? क्या यह कंपन करती है और धुआं देती है? क्या यह अप्रभावित जलती रहती है? क्या आप दहन प्रक्रम में वायु की भूमिका के बारे में कुछ निष्कर्ष निकाल सकते हैं? तो पहली चीज तो इन्होंने बोला क्या ज्वाला कंपन करती हुई बुझ जाती है, तो ये वाले में ऐसा होगा कि ज्वाला कंपन करते हुए बुझ जाएगी। दूसरे वाले में क्या होगा कि कंपन करेगी और धुआं देना शुरू कर देगी, क्योंकि वो जलना बंद कर देगी और धुआं देने लग जाएगी। ठीक है, और क्या यह अप्रभावित जलती रहती है, तो इस वाले में ये अप्रभावित रूप से जलती रहेगी। ठीक है, क्या आप दहन प्रक्रम में वायु की भूमिका के बारे में बता सकते हैं? तो बिल्कुल बता सकते हैं। हमको यहाँ दिख रहा है कि इस वाले में से यहाँ से भी वायु मिल रही है और यहाँ से भी वायु मिल रही है, इस वजह से ये क्या हो रहा है, ये अप्रभावित रूप से जल रही है। यहाँ बात करें तो वायु का जो निकास है वो बंद हो चुका है, यहाँ से वायु बहुत ही कम मात्रा में मिल रही है, जिसकी वजह से क्या हो गई है, बुझने लग गई है और धुआं देने लगी। जब इसमें वायु का निकास पूरी तरह से बंद कर दिया गया तो हमारी जो ज्वाला थी वो क्या हो गई, पूरी तरह से बंद हो गई। ठीक है, तो इससे निष्कर्ष क्या निकलता है, पहले हम आगे पढ़ लेते हैं। हम पाते हैं कि दहन के लिए वायु आवश्यक है। इससे हमको निष्कर्ष क्या मिलता है कि अगर दहन की प्रक्रिया करनी है, अभी जब हम पहले भी दहन को पढ़ रहे थे तो हम बार-बार कह रहे थे कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में, हवा की उपस्थिति में, ये शब्द इतना ज़रूरी है दहन की परिभाषा में जितना कि अगर हम बोलें कि हमको सांस लेने के लिए क्या ज़रूरी है, हवा मतलब ऑक्सीजन ज़रूरी है। ठीक है, जैसे हमसे जब पूछा जाता है तो हम कहते हैं कि हमारे लिए ऑक्सीजन आवश्यक है, है ना। तो ऐसे दहन के लिए भी ऑक्सीजन आवश्यक है, हवा आवश्यक है, समझ रहे हो। तो ये जो दहन है ना, इसके लिए सबसे आवश्यक क्या है, वायु आवश्यक है। अवस्था ए देखेंगे तो अवस्था ए की अगर हम बात करें, यहाँ पे मैं पूरा क्लीन कर देती हूँ, तो देखो अवस्था ए की अगर हम बात करें तो इसमें क्या होता है, मोमबत्ती जो है वो निर्बाध रूप से जलती रहती है, बिना किसी बाधा के जलती रहती है, जबकि वायु चिमनी में नीचे से प्रवेश कर सकती है। जब वायु यहाँ से प्रवेश कर रही है, यहाँ से प्रवेश कर रही है, तो वो निर्बाध रूप से जलती रहती है। अवस्था बी की बात करें तो जब चिमनी में नीचे से वायु प्रवेश नहीं कर पाती तो ज्वाला में कंपन होता है और धुआं उत्पन्न होता है। अब धीरे धीरे क्या हुआ, जैसे ही हमने वायु का जो वायु जा रही थी उसका रास्ता रोका तो धीरे धीरे क्या हुआ, उसमें वायु की कमी होने लग गई और वो कंपन करने लगी और धुआं देना शुरू कर दिया।
अवस्था सी की अगर हम बात करें तो अवस्था सी में क्या हुआ कि ज्वाला जो होती है वो पूरी तरह से क्या हो जाती है, बुझ जाती है, क्योंकि उसे वायु उपलब्ध नहीं हो पाती। अब क्या हुआ सी में कि यहाँ से भी वायु की उपलब्धता बंद कर दी, ऊपर से भी बंद कर दी, अब अंदर जो है वायु जा ही नहीं पा रही। और जैसे ही वायु जाना बंद होगी क्या हो जाएगा कि वहां पे वो बुझ जाएगी। ये प्रयोग आप अपने घर में भी कर सकते हो, जैसे कि बचपन में आपने किया भी होगा, हो सकता है। मैं बताती हूँ, मैंने ज़रूर किया था कि मोमबत्ती जल रही थी और मैंने उसे अपने घर में ग्लास के द्वारा बंद करके देखा और जैसे मैंने उसे पूरा बंद किया वो बुझ गई थी। ठीक है, तो इस तरह से हम क्या जानते हैं, हम जानते हैं कि जो दहन है उसके लिए वायु क्या है, बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होती है। ठीक है, सबको समझ आई ये क्रियाकलाप? इस क्रियाकलाप में कोई दिक्कत तो नहीं, बहुत इंपॉर्टेंट क्रियाकलाप है, ये प्रश्न बना के भी पूछा जा सकता है, इसलिए इस क्रियाकलाप को बहुत ध्यान से पढ़िएगा। ठीक है, हर एक चीज को, हर एक टॉपिक को, हर एक बात को अच्छे से समझिए। अगर नहीं समझ में आता, कोई डाउट रह जाता है, कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ। कमेंट सेक्शन बना ही इसलिए है यहाँ पे, है ना, आपकी दिक्कतों के लिए भाई बताओगे तब तो मुझे पता चलेगा और तब तो मैं जानूंगी। ठीक है, तो फटाफट से क्या कर दो, जल्दी से कमेंट कर दो, और अगर कोई दिक्कत नहीं है, कोई डाउट नहीं है, तो जल्दी से सेशन को लाइक कर दो और दोस्तों को भी भेज दो कि हमको तो बड़ा मज़ा आ रहा है, तुम्हारे मज़े मिस हो रहे हैं। ठीक है, चले आगे। चलो, अब एक प्रश्न आ जाता है। प्रश्न क्या आता है कि सूर्य जो है वो अपनी ऊष्मा और प्रकाश स्वयं उत्पन्न करता है, क्या यह भी एक प्रकार का दहन है? हम जानते हैं कि सूर्य जो है उससे हमें प्रकाश मिलता है और ऊष्मा मिलती है, और अभी हमने देखा है जब कहीं पे दहन होता है तो प्रकाश और ऊष्मा दोनों चीजें मिलती हैं। तो सूर्य जो कि प्रकाश और ऊष्मा दोनों ही देता है, तो क्या यहाँ पर भी दहन होता रहता है और क्या वो स्वयं ही ये सारी चीजें निर्मित कर लेता है? चलो इसका उत्तर देखते हैं। तो देखो, सूर्य में ऊष्मा और प्रकाश नाभिकीय अभिक्रियाओं द्वारा उत्पन्न होती है। अब क्या होता है, सूर्य में नाभिकीय अभिक्रियाएं होती हैं। ठीक है, क्या हो रहा है, देखो सूर्य जो होता है इसमें हाइड्रोजन और हीलियम जैसी बहुत ही ज़्यादा ज्वलनशील प्रतिक्रियाशील गैसें होती हैं और ये जो होती हैं बहुत विस्फोटक भी होती हैं। तो ये दोनों मिलके क्या करती हैं, ये नाभिकीय अभिक्रियाएं करती रहती हैं। और ये जो नाभिकीय अभिक्रियाएं होती हैं इससे क्या होता है, दहन की प्रक्रिया होती है, क्योंकि ये ज्वलनशील गैसें हैं तो ज्वलनशील हैं तो क्या करेंगी, वहाँ पे विस्फोट करेंगी। विस्फोट होगा तो क्या होगा, वहाँ पर प्रकाश और ऊष्मा दोनों ही चीज़ों का निर्माण होता रहेगा। जैसे जैसे दहन होता रहेगा प्रकाश और ऊष्मा बनती रहेगी और ये कंटिन्यू बहुत ही कम समय में सेकंड्स, सेकंड्स क्या सेकंड से भी जो छोटा नैनो सेकंड्स होता है ना, बिल्कुल उसमें होता है, जिसकी वजह से क्या है वहाँ पर प्रकाश और ऊष्मा बनती रहती है और वो और प्रकाश और ऊष्मा हम तक पहुँचती रहती है। तो अगर हम बात करें कि क्या एक यह एक प्रकार का दहन है, तो हाँ यह भी एक प्रकार का क्या है, दहन है। ठीक है, आगे समझ चले आगे चलो। आ जाती है क्रियाकलाप नंबर तीन। ठीक है, तो क्या कहती है क्रियाकलाप नंबर तीन, एक लकड़ी या लकड़ी के कोयले का जलता हुआ टुकड़ा लोहे की प्लेट या फिर तवे पर रखिए। ठीक है, क्या करना है, एक लकड़ी के कोयले का जलता हुआ टुकड़ा लेना है या फिर एक लकड़ी का टुकड़ा लेना है जलता हुआ, और उसको एक लोहे की प्लेट पर या तवे पर रख लीजिए। इसे एक कांच के जार अथवा पारदर्शक प्लास्टिक जार से ढक दीजिए। देखिए क्या होता है। क्या कुछ समय बाद लकड़ी का कोयला जलना बंद हो जाता है? क्या आप सोच सकते हैं कि यह जलना बंद क्यों हो जाता है? तो पहला प्रश्न यहाँ निकलता है, दूसरा प्रश्न यहाँ निकलता है, तीसरा प्रश्न यहाँ निकल के आता है। ठीक है, इनने बोला कि देखिए क्या होता है, क्या कुछ समय बाद लकड़ी का कोयला जलना बंद हो जाता है? तो हाँ भाई, कुछ समय बाद हम देखेंगे कि वो जो लकड़ी का कोयला है वो क्या हो जाएगा, जलना बंद कर देगा। और ऐसा यह जल, जलना बंद क्यों कर देता है, ऐसा क्यों होता है? तो भाई ये इसलिए होता है, ये वायु की अनुपस्थिति के कारण होता है। किसके कारण होता है? वायु की अनुपस्थिति के कारण होता है। अभी हमने पढ़ा कि वायु जो है वो दहन के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक है। अगर वायु की अनुपस्थिति होगी तो वहां पर दहन नहीं होगा। ठीक है, ओके, चले आगे। ये समझ आया ये? चलो अब एक प्रश्न आता है, देखो प्रश्न क्या है।
तो प्रश्न की अगर हम बात करें तो प्रश्न है, किसी व्यक्ति के वस्त्र आग पकड़ लेते हैं तो आग बुझाने के लिए व्यक्ति को कंबल से ढक देते हैं, ऐसा क्यों? यह हमने अक्सर देखा है कि कभी क्या होता है कि अगर किसी किसी मूवी में देखा होता है हमने या आसपास भी देखा होता है, जब किसी मनुष्य में, किसी इंसान पे आग लग जाती है तो क्या किया जाता है, उसको कंबल लेकर के ढक दिया जाता है, ठीक है। उसे बचाने के लिए सबसे पहला तरीका यही हम अपनाते हैं। तो ऐसा क्यों करते हैं, जल्दी बताइए। ऐसा व्यक्ति को कंबल से ढक देते हैं तो ऐसा क्यों किया जाता है? क्या आप लोग सोच के बता सकते हो कि ऐसा क्यों होता है? यहाँ पर देखो, इस फोटो में आपको क्या दिख रहा है, कंबल में लिपटा हुआ व्यक्ति दिख रहा है जिसके वस्त्रों ने क्या पकड़ ली है, आग पकड़ ली थी, और इस व्यक्ति को क्या किया गया, कंबल में लपेट करके इसे बचाया गया। तो ऐसा क्यों किया गया? सोचो, थोड़ा सा सोचा करो, है ना। जब ऐसा कोई प्रश्न आए तो थोड़ा सा टाइम लिया करो, दो सेकंड का पॉज लिया करो, चाहे तो वीडियो को पॉज कर दिया करो, सोचा करो कि इस प्रश्न का उत्तर क्या हो सकता है। अपने आप से भी दिमाग लगाओ, सोचो। ऐसा थोड़ी ना है कि दूसरे पे ही हमें रहना है। जब सोचोगे नहीं तो तब तक आपके दिमाग में आंसर कैसे आएंगे, है ना। उत्तर सोचने के लिए हमको करना क्या है, हमें सोचना पड़ेगा। अब सोचना क्या, ओवर थिंकिंग हम कर लेंगे, लेकिन जो थिंकिंग हमको करनी चाहिए हम वो नहीं करते हैं। तो प्रश्नों के उत्तर के बारे में सोचिए, गलत हो गए सही हो गए उसका हमको नहीं सोचना कि यार हो सकता हो हम बोलेंगे तो गलत हो जाएगा। जब तक हम गलतियां नहीं करेंगे तब तक हम सीखेंगे कैसे। तो गलतियां करो लेकिन सोचो ज़रूर, ठीक है, और उनको फिर सुधारो भी। ऐसा नहीं कि हमें पता चल गया है कि ये गलती गलती है लेकिन हम उसे सुधार नहीं रहे। तो गलत बोलो, गलत सोच रहे हो कोई बात नहीं, उसका सही उत्तर भी पता चलेगा ना आपको, लेकिन सोचो तो सही कि इसका उत्तर क्या हो सकता है। सोचो और बताओ जल्दी। आपके पास हैं कितने, दस सेकंड बस, ठीक है। फिर मैं ही बता दूंगी कि ऐसा क्यों होता है, क्योंकि देखो ये मैं पूरा पढ़ा चुकी हूँ अभी, इससे पहले अभी हमने पूरे कॉन्सेप्ट को पढ़ लिया है कि क्या है। दो से तीन चीज़ों हमने पढ़ी, दो दो क्या देख ली हमने, क्रियाकलाप भी देख ली। क्या दे रही हूँ मैं, ये हिंट दे रही हूँ आपको। दो क्रियाकलाप भी हमने देख ली, उसके बाद भी नहीं समझ आया अगर तो बताओ, और अगर समझ आ गया तो इसका उत्तर दे दो। दिक्कत वाली बात ही नहीं है इसमें, सिंपल सा आंसर है। मैं बता दूं, चलो भाई तुमसे ना हो पाएगा, और जिनसे हो गया उनके लिए तो बहुत अच्छी बात है। तो आगे उत्तर देखिए, किसी व्यक्ति के वस्त्र आग पकड़ लेते हैं तो आग बुझाने के लिए व्यक्ति को कंबल से ढक देते हैं, ठीक है। ऐसा इसलिए करते हैं ताकि ऑक्सीजन की आपूर्ति बंद हो जाए और आग बुझ जाए। ऐसा किस लिए किया जाता है? ऐसा इसलिए किया जाता है कि जैसे ही किसी व्यक्ति के शरीर पे जब आग पकड़ लेती है तो वहाँ पर ऑक्सीजन की उपस्थिति रहती है और जैसे ही उसे कंबल से ढक दिया जाता है, चारों तरफ से कंबल से ढक देंगे तो ऑक्सीजन की आपूर्ति क्या हो जाएगी, बंद होगी, है ना। ऑक्सीजन उसके शरीर तक नहीं पहुंच पाएगी और आग जो है जब उसे ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, उसे हवा नहीं मिलेगी तो वो क्या हो जाएगी, वो बुझ जाएगी। अभी हम दो क्रियाकलाप देख चुके हैं और जान चुके हैं कि किस प्रकार ऑक्सीजन और हवा की उपस्थिति में ज्वाला पैदा होती है, ऊष्मा निकलती है और ज़्यादा आग बढ़ जाती है। तो अगर हम कंबल से उसे लपेट देंगे तो क्या होगा, आग जो है वो जलना बंद हो जाएगी, ठीक है। समझ आया? ऑक्सीजन की आपूर्ति रुक जाएगी और आग जो है वो क्या हो जाएगी, बंद हो जाएगी, ठीक है। और इस प्रकार हम इस व्यक्ति को क्या कर लेंगे, बचा लेंगे। अगर ये तरीका आपको अभी तक नहीं पता था तो अब तो पता चल गया ना। तो अगर आसपास ऐसा कुछ देखो तो आपको करना क्या है कि उस व्यक्ति को कंबल से ढक देना है, जिससे क्या हो कि आग की आपू सॉरी ऑक्सीजन की आपूर्ति बंद हो जाए। ओके, ठीक है, आगे चलें। चलिए एक और चीज आती है, अब देखो यहाँ पर कुछ प्रश्न आते हैं इसी से जुड़े हुए। क्या प्रश्न है? क्या एक माचिस की तीली अपने आप जल उठती है? यह किस प्रकार जलाई जाती है? तो पहला प्रश्न पूछ रहे हैं कि क्या एक माचिस की जो तीली होती है वो अपने आप जलती है? तो नहीं भाई, अपने आप तो नहीं जलती, हम जलाते हैं उसे, है ना। अपने आप ऐसे माचिस की तीली ऐसे रखी हुई है और अपने आप उठती है और जल जाती है, नहीं, ऐसा नहीं होता। उसे जब तक हम नहीं जलाते वो नहीं जलती है। यह किस प्रकार जलाई जाती है? तो ये हमारे द्वारा जलाई जाती है। हम क्या करते हैं, माचिस की तीली निकालते हैं, उसकी जो एक सरफेस पे, एक सतह पे क्या कुछ बना रहता है ना, उस पे क्या करते हैं हम, उस पे ऐसे मारते हैं और क्या हो जाता है, माचिस की तीली जल जाती है। उसके बाद एक और चीज दी है इन्होंने कि कागज के टुकड़े को माचिस की तीली के पास लाते हैं तो क्या यह जल उठता है? ये प्रश्न तो अब आप सभी बता सकते हो कि जब कागज का टुकड़ा माच जलती हुई माचिस की तीली के पास लाएंगे तो क्या वो जलना शुरू हो जाता है? घर में तो बहुत पेपर जलाए होंगे, कईयों ने तो अपने एग्जाम पेपर भी जला दिए होंगे, हैं? ऐसा किया है कि नहीं किया? ऐसा नहीं करना चाहिए पर, ठीक है। तो क्या होगा यहाँ पे बताना है आपको कि क्या ये जलता है कि नहीं जलता।
जल जाता है? बिल्कुल जल जाता है। तो ये क्या जल उठता है? हाँ, हम क्या लिखेंगे? हाँ, ठीक है। एक और प्रश्न आता है हमारे पास, और वो प्रश्न क्या आता है कि क्या लकड़ी के एक टुकड़े को जलती माचिस की तीली के पास लाकर जला सकते हैं? अरे ये तो बड़ा अजीब सा क्वेश्चन है। अजीब सा नहीं है पर थोड़ा सा असंभव टाइप का है, है ना, कि एक लकड़ी का टुकड़ा लो, बड़ा सा लकड़ी का टुकड़ा ले लिया और माचिस की तीली ले और उसे जला के बताओ, क्या आप जला पाओगे? माचिस की तीली से एक लकड़ी का अच्छा मोटा सा टुकड़ा नहीं जलाया जा सकता, ठीक है। तो यहाँ हम क्या लिखेंगे? नहीं। अब ये सब क्यों लिख रहे हैं हम उस पर पढ़ेंगे, ऐसा नहीं कि हम यहीं तक रहेंगे, नहीं, इसके आगे हम जानेंगे कि ऐसा क्यों होता है और क्यों नहीं होता है, ठीक है। आगे देखो, लकड़ी या कोयले को जलाने के लिए कागज अथवा मिट्टी के तेल का उपयोग क्यों करना पड़ता है? अब लकड़ी जलाना हो या फिर कोयले को जलाना हो, इसके लिए कागज, या तो हम कागज की सहायता लेते हैं कि बहुत सारे कागजों को जला करके क्या करते हैं, लकड़ी को जलाते हैं, या फिर हम किसकी सहायता लेते हैं, मिट्टी के तेल का उपयोग करते हैं। तो ये हमें मिट्टी का तेल हो गया या कागज हो गया, किसी लकड़ी किसी कोयले को जलाने के लिए इसका प्रयोग क्यों करना पड़ता है, यहाँ पे इन्होंने एक प्रश्न पूछा है, ठीक है। तो हम क्या बोलेंगे, यहाँ पे मैं क्या उत्तर दूं, तो यहाँ पे मैं इसलिए दे देती हूँ उत्तर कि लकड़ी या कोयले को आसानी से नहीं जलाया जा सकता, इसलिए हम कागज या मिट्टी के तेल का उपयोग करते हैं, ठीक है। आया समझ कि हम क्यों करते हैं? अब देखो ये जो प्रश्न, ये जो चीजें दिए हुए हैं, ये ऐसा कुछ नहीं कि आपके प्रश्न है, आपके चैप्टर के प्रश्न, मतलब आपके प्रश्न उत्तर वाले प्रश्न है, अभ्यास प्रश्न नहीं है, ये आपके पाठ में बताए गए पूछे गए प्रश्न है। तो अगर हम ये पूरा पाठ पढ़ते चल रहे हैं और इन प्रश्नों के उत्तर नहीं दे पा रहे, तो मतलब कि हम पाठ को अच्छे से समझ नहीं रहे। तो पाठ को बहुत अच्छे से समझना है, क्योंकि देखो क्या है, एग्जाम में सिर्फ अभ्यास प्रश्न से प्रश्न आए जरूरी नहीं है, पूरे पाठ के बीच से भी कभी-कभी प्रश्न पूछा जा सकता है और ये आप सब बहुत अच्छे से जानते हो कि ऐसा हो जाता है कभी-कभी, है ना। और फिर क्या बोलते हैं हम, मैम ये तो आउट ऑफ सिलेबस था, मैम ये तो आया ही नहीं, ये तो पाठ में ही नहीं है। फिर इस तरह के हम क्या बनाते हैं, क्वेश्चंस बनाते हैं। तो ये नहीं करना है, पाठ के अंदर से भी इस तरह से प्रश्न आते हैं, इसलिए इन सभी चीज़ों को समझते चलना है और हर प्रश्न से इस तरह के क्वेश्चन मार्क वाले जो भी चीज़ें पूछी जाए उसका उत्तर देना आपको आना चाहिए। इसलिए मैं ऐसे प्रश्न भी यहाँ पर आपको करवा रही हूँ, ठीक है। तो पहले का उत्तर क्या हमने दे दिया, नहीं। चाहे तो आप इसे पूरे सेंटेंस के साथ लिख सकते हो कि क्या एक माचिस की तीली अपने आप जल उठती है, तो नहीं, एक माचिस की तीली अपने आप नहीं जल उठती। ये किस प्रकार जलाई जाती है, तो हम इसके आगे भी बता सकते हैं कि हम इसको क्या करते हैं, हम माचिस की डिब्बी पर क्या करते हैं, माचिस की तीली को जब घिसते हैं तो उसके बाद माचिस की तीली जल उठती है। कागज के टुकड़े को माचिस की तीली के पास लाते हैं तो क्या ये जल उठता है, तो हम लिखेंगे हाँ, कागज के टुकड़े को माचिस की तीली के पास लाने पर वह जल उठता है। ऐसे ही यहाँ पे पूछा है कि क्या लकड़ी के एक टुकड़े को जलती माचिस की तीली के पास लाकर जला सकते हैं, तो हम बोलेंगे नहीं, लकड़ी के टुकड़े को जलती माचिस की तीली के पास लाकर नहीं जला सकते हैं। और इस वाले का उत्तर तो मैंने यहाँ पर लिख ही दिया है कि क्या होगा, लकड़ी या कोयले को आसानी से नहीं जलाया जा सकता, क्योंकि इस, और इसीलिए हम क्या कर सकते हैं, हम करते हैं कागज़ या फिर मिट्टी के तेल का उपयोग। ठीक है, यहाँ तक समझ आ गया। इन प्रश्नों के उत्तर अब आप खुद से बना लोगे। क्लियर कर दूं, किसी को स्क्रीनशॉट तो नहीं लेना, ले सकते हो। ठीक है, तो अब जो ये बात है कि लकड़ी या कोयले को जलाने के लिए हमको इन सब चीज़ों की क्यों ज़रूरत पड़ती है, तो ये जो चीज़ें हैं ना, देखिए ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। ठीक है, तो ये अब हम देखते हैं, कहाँ देखते हैं, ये अब हम देखते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में कि किसी लकड़ी को, किसी कोयले को जलाने के लिए हमें किसी चीज़ की ज़रूरत क्यों पड़ती है, किसी ऐसी चीज़ की ज़रूरत क्यों पड़ती है जो कि दाह्य पदार्थ ही हो, साथ ही बहुत जल्दी ही दहन करना शुरू कर देती है। तो ये हम कहाँ पढ़ेंगे, ये हम पढ़ेंगे अपने नेक्स्ट क्लास में। ठीक है, तो अभी तक हमने जितनी चीज़ें पढ़ ली हैं, जैसे कि one two three four chap-, three chapter तक हमने पढ़ लिया है, जिसमें ईंधन की भी बात हो गई है। अब देखिए यहाँ पर ईंधन का भी काम आएगा, ईंधन से रिलेटेड, आदर्श ईंधन से रिलेटेड, ऊष्मीय मान, बहुत सारी चीज़ें ईंधन से जुड़ी हुई आएंगी। तो पहले आप क्या करिए, थर्ड चैप्टर को बहुत अच्छे से पढ़ के आइए। ठीक है, जैसे कि कोयला शब्द यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ, अब आपको कोयले के बारे में पता ही नहीं होगा, तो उन सभी चीज़ों को फटाफट से एक बार जल्दी से अगर आप पढ़ चुके हैं तो रिवाइज कराइए, और अगर अभी तक वो वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जा करके जल्दी से देख लीजिए।
और अगर आपके किसी दोस्त ने अभी अभी ज्वाइन किया है, अभी अभी ये क्लास ली है, तो उसको शेयर कर दीजिए ताकि उसको भी हेल्प हो जाए। ठीक है, तो आगे आने वाली वीडियो के लिए आपको करना क्या है, जल्दी से magnet brains Hindi medium को कर लेना है सब्सक्राइब और बेल आइकन को कर दीजिए टैप। क्यों? क्योंकि जैसे ही कोई <coughs> न्यू नोटिफिकेशन आता है या फिर इससे जुड़ी हुई कोई भी अपडेट आती है तो वो आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगी। तो बच्चों, आने वाले सभी वीडियो के लिए और इसी तरह के और अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए जुड़े रहिए मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन के साथ। मैग्नेट ब्रेन्स है इंडिया का number one hundred percent free online education platform. अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसके साथ ही मैग्नेट ब्रेन्स आपको प्रोवाइड कराता है कई सारे टॉप कोर्सेज जो कि यहाँ स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहे हैं। जैसे कि मैं बात करूँ CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड, मतलब कि सभी बोर्ड के, ना सिर्फ सीबीएसई बोर्ड बल्कि जितने भी बोर्ड्स हैं इन सभी बोर्ड्स के जो हाई क्वालिटी कंटेंट होते हैं वो आप तक प्रोवाइड कराते हैं। इसके साथ ही मैग्नेट ब्रेन्स आपको देता है वैदिक मैथ, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश जैसे टॉप कोर्सेज। और इन सभी टॉप कोर्सेज के लिए आपको किसी तरह की कोई पेमेंट नहीं करनी पड़ती, क्योंकि ये यहाँ पर आपको मिलते हैं 100% फ्री ऑफ कॉस्ट। आपसे किसी तरह का कोई कॉस्ट नहीं लिया जाता, कोई पेमेंट नहीं कराई जाती, कोई सब्सक्रिप्शन नहीं दिया जाता। इसके साथ ही ये जो जितने भी टॉप कोर्सेज आप देख रहे हैं ये आपको मिलते हैं हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ इंग्लिश और हिंदी दोनों ही मीडियम में। अगर आप हमसे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम पर भी। तो अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।